Hello friends, welcome back to my channel. सबसे पहले तो आप सभी को नवरात्रि के बहुत सारे शुभकामनाएँ और माता रानी हम सभी के जीवन में खुशहाली दे, सुख समृद्धि दे, बस यही दुआ करते हैं। तो फ्रेंड्स, इस नवरात्रि पे आप अपने घरों में ये तीन से चार podhe में से कोई एक पौधा अवश्य लगाएँ। इससे हमारे घरों में बरकत होती है और सुख समृद्धि आती है। तो सबसे पहले तुलसी का पौधा अगर आप अब तक नहीं लगाए हैं तो लगा लीजिए। इससे हमारे घरों में सुख समृद्धि का वास होता है, इसमें माँ लक्ष्मी का वास होता है। दूसरा पौधा हर श्रृंगार का। तो हर श्रृंगार का जो फूल होता है वो माता रानी को, भोलेनाथ को, विष्णु भगवान, लक्ष्मी मैया को, सभी देवी देवता को बहुत ही प्रिय होता है। ये फूल से सारे देवी देवताओं का श्रृंगार किया जाता है। तो इस podhe को भी आप अपने घरों में लगा लें, इससे हम, इससे भी हमारे घरों में सुख समृद्धि और सुख शांति का वास होता है। तीसरा पौधा है पान का पौधा। पान की जो पत्तियाँ होती है हमारे पर्व त्यौहार में बहुत ही काम आते हैं। इसमें भी माँ लक्ष्मी का वास होता है। आप इस podhe को अपने गमले में भी लगा सकते हैं, बहुत ही अच्छे से गमले में ग्रो कर जाता है। चौथा बात करते हैं गुड़हल का पौधा। गुड़हल का पौधा तो गुड़हल का पौधा भी लगाने से हमारे घरों में सुख समृद्धि और सुख शांति का वास होता है। इसका जो फूल होता है ये भी माता रानी को बहुत ही प्रिय होता है। तो इन चार पौधा में से आप कोई भी एक पौधा इस नवरात्रि पर अवश्य लगा लें। इससे हमारे घरों में सुख समृद्धि तो आएगी ही, साथ में हमारे garden की भी शोभा बढ़ जाते हैं। तो फ्रेंड्स, इस वीडियो में बस इतना ही। नेक्स्ट वीडियो में फिर मिलते हैं नए टॉपिक के साथ। तब तक बाय।